हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV HaryanaNews.
नमस्कार, HallaBol में आप सभी का स्वागत और मैं हूं आपके साथ सोनिया सतनीता। HallaBol वो मंच जिसमें हम उठाते हैं आपका मुद्दा और लेते हैं आप लोगों से ही राय। तो HallaBol में आज हम मुद्दा उठाने वाले हैं नशे का। अगर हरियाणा के विभिन्न क्षेत्रों की बात की जाए तो लगातार नशे के कई मामले सामने आ रहे हैं। बात अगर गुरुग्राम की करें, फतेहाबाद की करें, सिरसा की करें, लगातार आज हरियाणा का युवा नशे की गिरफ्त में कैद होता नजर आ रहा। तो आज HallaBol में हम हल्ला इसी मुद्दे पर बोलने वाले हैं और आप हमें फोन कर सकते हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं, अपनी समस्या से हमें अवगत करा सकते हैं। हमारा नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ये HallaBol कार्यक्रम आप जनता का है, आप आवाम का है, आप हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ सकते हैं और अपनी आवाज हम तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि ये कार्यक्रम आवाम का ही कार्यक्रम है और इस कार्यक्रम में हम आवाम की आवाज को ही उठाते हैं, आवाम से जुड़े मुद्दों को उठाते। तो HallaBol में आप अगर इस वक्त इस कार्यक्रम को देख रहे हैं तो आप हमारे साथ जुड़िएगा, अपनी समस्या हम तक पहुंचाइएगा और आपकी क्या राय है इस पर। नशे की गिरफ्त में हमारा जो भविष्य है, हमारे जो युवा हैं वो लगातार कैद होते जा रहे हैं। आखिरकार सवाल यह है कि प्रशासन कर क्या रहा है, नशे पर नकेल कब लगेगी? तो कार्यक्रम के पहले दर्शक हिसार से एमपी शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं। एमपी, आप कार्यक्रम में जुड़ गए हैं, बताइए क्या राय देना चाहेंगे आप?
हाँ नमस्ते मैडम।
जी नमस्कार।
मैडम देखो, भारत में नशे की तो एक ज्यादा ही मतलब हो गया। नशा शराब का भी है, नशा बीड़ी का भी है, नशा अ, अफीम का, पता नहीं तरह तरह के चल रहे हैं, इंजेक्शन लगा रहे हैं, मेडिकल स्टोरों पे भी मिल रहे हैं। तो नशे पे सरकार क्यों लगाएगी, इनको इनकम है। एक तरफ से पंचायतों के कहने से ठेके बंद किए जा रहे हैं, दूसरी तरफ से हर घर को लाइसेंस दिए जा रहे हैं।
हम्म।
तो सरकार कब सोचती है कि भाई देश आ- आराम से रह सके। किसी के बच्चे को एक देसी कहावत है, किसी के घर को खराब करना तो उसके बच्चे को नशे की आदत डाल दो अपने पैसों से, वो थोड़े दिन में अपने आप आदी हो जाएगा और उसका घर बर्बाद हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो नशा एक ऐसी चीज हो चुकी कि उसका कोई वो इलाज नहीं कर रहा। ये भी नशे ही है, सरकारी संपत्ति पे कब्जा करना ये भी नशा ही है।
हम्म। हम्म।
सरकारी विभागों के अंदर जो घोटाले हो रहे हैं ये भी एक नशा है कि भाई ये भी नशे में ही आते हैं।
हम्म।
तो नशा एक ऐसा मतलब फैल चुका है कि टीबी भी खत्म होगी, पोलियो के भी बहुत कम चांस हो, लेकिन नशे के मतलब हर तरह के नशे बढ़ते जा रहे हैं।
हम्म।
हिसार के अंदर रेलवे रोड पे सरकारी जमीन पे करोड़ों खरबों की जमीन है और ज्यादातर उसमें बीजेपी के कार्यकर्ताओं की कोठियां बन चुकी है।
हम्म। हम्म। आप यहाँ पर कोई, कोई युवा देख रहे हैं जो नशे की गिरफ्त में हो और नशे की गिरफ्त में क्यों है, किस तरीके से निकाला जा सकता है?
प्रशासन की आंखों पे।
आपकी इन राय का हमारे कार्यक्रम में स्वागत है एमपी। ये तो बहुत शुक्रिया हमें फोन करने के लिए। तो लगातार हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से आज प्रदेश का युवा नशे की गिरफ्त में आ चुका और सवाल पूछ रहे हैं कि नशे पर आखिरकार नकेल कब लगेगी, कब जागेगा स्थानीय प्रशासन, आखिरकार क्यों नशे की तस्करी दूसरे प्रदेशों से हरियाणा में होती है और कई ऐसे मामले, कई ऐसी खबरें भी सामने आती हैं जहां पर नशा तस्कर पकड़े जाते हैं और कहा जाता है कि हरियाणा में वो नशा सप्लाई करने के लिए आ रहे थे और पुलिस ने उनको धर दबोचा है। तो लगातार हम Halla bol में यही मुद्दा उठा रहे हैं कि आखिरकार क्यों प्रशासन विफल साबित हो रहा है नशे पर रोक लगाने में। हमारा जो नंबर है लगातार टीवी, टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। आपकी जो भी समस्या है, आप अपने इलाके में जिस तरीके की स्थिति देख रहे हैं, युवा किस तरीके से नशे के आदी हो रहे हैं और वो क्यों नशे के आदी हो रहे हैं और नशे पर अगर रोकथाम नहीं लग पा रही है तो इसमें किसकी विफलता है और अगर विफलता है तो वो भी क्यों है। तो तमाम सवाल जो है आज हम आवाम से पूछ रहे हैं, तमाम सवाल जो हैं हमारे भी जहन में है, आप लोगों के भी जहन में होंगे, आप लोग भी ऐसी परिस्थितियां देखते होंगे, ऐसे युवाओं से हर रोज मुखातिब भी होंगे जो नशे की गिरफ्त में है, उनका घर परिवार भी जो है बेबस है, लाचार है, घर परिवार भी दुखी है। और अस्पतालों की अगर बात कर ले तो अस्पतालों में भी ऐसे युवाओं की तादाद बहुत ज्यादा, अगर ओपीडी की बात कर ले, ओएसडी की बात कर ले तो ऐसे युवाओं की तादाद भी सिविल अस्पतालों में काफी ज्यादा होती है जो नशे के आदी होते हैं, नशे के, नशे की गिरफ्त में होते हैं और जो इलाज के लिए सिविल अस्पतालों का रुख करते हैं। तो लगातार हम आपको टीवी स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं कि किस तरीके से आज का युवा नशे का आदी हो रहा है। हमारा नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। तो अगले दर्शक विजेंद्र हमारे साथ जुड़ गए हैं। विजेंद्र, आप कार्यक्रम में जुड़ गए हैं, बताइए क्या राय आप देना चाहेंगे?
मैं ये हमारे यहाँ पे गुड़गांव में गांजा नशा सारी चीजों का चल रहा है।
हम्म। हम्म।
इतने खराब है।
विजेंद्र, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? आपकी आवाज हमें साफ नहीं सुनाई दे रही।
जी
जी विजेंद्र, आप अपनी राय दीजिए।
मैम, यहाँ पे गांजा बिकता है, सुल्फा बिकता है, नशे के इंजेक्शन बिकते हैं।
हम्म। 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 तो सवाल भी यही है विजेंद्र, क्या स्थानीय प्रशासन नशे पर नकेल कसने में विफल क्यों हो रहा है?
वो स्थानीय स्थानीय प्रशासन में मैम, ये प्रशासन को ही पैसा खिला के काम चलता है सारा।
हम्म।
जी विजेंद्र, बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, अपनी समस्या से हमें अवगत कराने के लिए, बताने के लिए कि आपके इलाके में भी किस तरीके से जो परिस्थितियां हैं वो लगातार पैर पसार चुकी हैं। HallaBol में आज हम यही मुद्दा उठा रहे हैं कि आखिरकार क्यों प्रदेश का युवा नशे की गिरफ्त में लगातार कैद होता जा रहा है। और आज के युवाओं की बात करें, चाहे लड़कियों की बात करें, लड़कों की बात करें, तो दोनों की संख्या बढ़ती जा रही है। तो राम गुरुग्राम से हमारे अगले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं। राम, कार्यक्रम में आपका स्वागत है। बताइए क्या राय आप देना चाहेंगे और किन समस्या से हमें आप अवगत कराना चाहते हैं?
नमस्कार जी।
जी नमस्कार राम।
मैं तो आपको अपने गहनता के शब्द बता सकता हूँ।
जी बताइए।
कारण क्या है?
हम्म।
युगों युगों से ये नशा होता आ रहा है और इस नशे को बढ़ावा कौन दे रहा था?
हम्म। हम्म।
और जो लोग कहते हैं अपने आप को बड़े बड़े बुद्धिजीवी कहते हैं, मैं स्पष्ट शब्दों में कहता हूं जिसने हिंदू मुसलमान का गंद घोला हुआ है। ये जो नशा होता था हमारे हिंदू ही में ज्यादा प्रथा चली हुई थी, जिसके कारण मुस्लिम धर्म पैदा हुआ, ना कि मुसलमान पैदा हुआ। आज वो राजनीति के पीछे हिंदू मुसलमान नफरत फैलाई जाती है, इन चीजों पर ध्यान नहीं दे रहे। सबसे ज्यादा जो जुआ खेला गया तो धर्मपुत्र युधिष्ठिर ने अपनी पत्नी को जुए पे लगा दिया। इन चीजों से नफरत खा के बुद्धिजीवी मुसलमान धर्म पैदा हुआ। इस चीजों पे मोदी जी ध्यान नहीं देंगे तो आने वाला समय बहुत घातक होगा। धन्यवाद।
जी राम, बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में जुड़ने के लिए और अपनी राय सबके समक्ष रखने के लिए। तो लगातार हमारा नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। आप जितने भी दर्शक इस वक्त हमें देख रहे हैं, फोन कर सकते हैं, हमारे कार्यक्रम में जुड़ सकते हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं और अपनी समस्याओं से भी हमें अवगत करा सकते हैं। आप अपने क्षेत्र में किस तरीके की समस्या फेस कर रहे हैं, क्या आप सिचुएशन अपने क्षेत्र में देख रहे हैं, अपने क्षेत्र में किस तरीके से युवाओं को नशे की गिरफ्त में कैद होते आप देख रहे हैं। आज का मुद्दा यही है और ये मुद्दा जो है आवाम से जुड़ा हुआ मुद्दा है। आवाम की आवाज उठाना ही Haryana News का कर्तव्य है। आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपनी राय, अपनी समस्या से हमें अवगत करा सकते हैं। हमारा नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। आज प्रदेश के किसी भी क्षेत्र की बात कर ले, लगातार खबरें सामने आ रही है, मामले सामने आ रहे हैं, कहीं नशा तस्करी के मामले सामने आ रहे हैं तो कहीं पर युवा लगातार नशे की गिरफ्त में कैद होते नजर आ रहे हैं। और लगातार जो खबरें सामने आ रही हैं उनमें यही साबित होता आ रहा है कि आज का युवा नशे में लगातार डूबता हुआ दिख रहा है, डूबता हुआ नजर आ रहा है। सवाल यह भी है कि आखिरकार क्यों आज का युवा पढ़ाई लिखाई को छोड़कर नशे की ओर अग्रसर हो रहा है, नशे, नशे की ओर इतना एक्साइटेड हो रहा है। तो लगातार हम आपको हमारा आज का जो सवाल है वो भी बता रहे हैं और इन सवालों के जरिए हम जनता से भी जानना चाह रहे हैं कि आखिरकार उनको किस तरीके से प्रशासन की विफलता लगती है, स्थानीय प्रशासन क्यों हाथ पर हाथ धरे बैठा रहता है जब इस तरीके के मामले सामने आते रहते हैं। और ऐसी कई भी खबरें सामने आई हैं जहां पर नशा न मिलने से कई युवाओं ने सुसाइड भी कर लिया। तो देखिए किस तरीके से नशे की जो गिरफ्त है वो लगातार युवाओं को अपनी ओर जकड़ रही है और प्रदेश का युवा लगातार नशे की गिरफ्त में कैद होता जा रहा है। हमारा नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। जितने भी दर्शक इस वक्त हमारे कार्यक्रम को देख रहे हैं वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपनी राय, अपनी समस्या से हमें अवगत करा सकते हैं। Haryana News आज Halla bol इस कार्यक्रम के जरिए यही पूछ रहा है कि नशे के शौकीन युवा क्यों बनते हैं। नशे की चपेट में आज प्रदेश का युवा है, प्रदेश का भविष्य आज नशे की चपेट में है। आखिरकार क्यों सरकार और आखिरकार क्यों स्थानीय प्रशासन नशे पर रोक लगाने पर विफल हो रहा है? नशे के बढ़ते नेटवर्क पर आखिरकार स्थानीय प्रशासन कब रोक लगा पाएगा? और नशे की गिरफ्त में युवा गर्त में, वाकई ये सच भी है कि नशे की गिरफ्त में और युवा गर्त में जितने भी युवा आज नशे की गिरफ्त में है, लगातार वो अपना भविष्य तबाह करते आ रहे हैं। तो लगातार Halla bol में हम यही मुद्दा उठा रहे हैं कि प्रदेश का युवा आखिरकार कब और कैसे नशे की गिरफ्त से बाहर निकल सकता है और नशे पर नकेल कब लग पाएगी, कब जागेगा स्थानीय प्रशासन। और खबरें भी अक्सर सामने आती रहती हैं कि नशा तस्करी करते वक्त इतने लोग पकड़े गए, नशा तस्करी क्यों की जा रही थी, ये ऐसी खबरें भी सामने आई हैं कि प्रशासन की कहीं ना कहीं लापरवाही भी इसमें मानी जा सकती है। और सवाल ये भी है कि प्रशासन क्यों हाथ पर हाथ रखे बैठा रहता जब इस तरीके के मामले जो हैं सामने आते हैं। बात अगर गुरुग्राम की कर ले, फतेहाबाद की कर ले, या फिर जो दूसरे प्रदेश हरियाणा से सटे हुए हैं, जिनकी सीमाएं हरियाणा के जिलों से लगती हैं, उन जिलों में खास तौर पर नशा पैर पसार चुका है। वहां के युवा लगातार नशे के आदी हो रहे हैं और ये भी देखने को मिला है कि नशे के जो आदी युवा हैं उनकी उम्र 15 साल से लेकर 30 साल के बीच में मिलती है। और बात न सिर्फ लड़कों की करें बल्कि लड़कियां भी नशे की चपेट में लगातार आ रही हैं। तो लगातार Halla bol में हम यही मुद्दा उठा रहे हैं कि आखिरकार कब नशे पर नकेल लग पाएगी और कब हरियाणा प्रदेश का युवा नशे की गिरफ्त से भी बाहर आएगा। फिलहाल वक्त हो गया है छोटे से ब्रेक का, फौरन लौटेंगे। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है Halla bol में। लगातार हम हल्ला बोल रहे हैं उस मुद्दे पर कि आखिरकार नशे पर लगाम कब लगेगी। प्रदेश के दूसरे राज्यों से सटे हुए इलाकों की अगर बात की जाए तो लगातार उन इलाकों से खबरें सामने आती रहती हैं नशा तस्करी से जुड़ी हुई, उन इलाकों से खबरें सामने आती रहती हैं नशे से जुड़ी हुई। आखिरकार उन इलाकों की बात करें तो सवाल यह भी बनता है कि क्या स्थानीय प्रशासन नश-, नशा तस्करी पर लगाम लगाने में विफल आखिरकार क्यों रहा है। तो आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमारा नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है और आप अपनी राय हम तक रख सकते हैं, अपनी समस्या आप हम तक पहुंचा सकते हैं। तो Halla bol में लगातार हम आप जनता से जुड़े हुए मुद्दे उठाते हैं, आप लोगों की राय लेते हैं। आवाम की आवाज से जुड़ा हुआ ये मुद्दा है और आवाम की आवाज का ये कार्यक्रम है जिसमें कि हम जो है आप लोगों से जुड़ा हुआ मुद्दा उठाते हैं और आप लोगों की ही राय लेते हैं और आप लोगों की समस्या से हम अवगत होते हैं। आप हमें फोन कर सकते हैं, हमारा नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। और सवाल यही है कि स्थानीय प्रशासन क्यों विफल रहा है नशे पर रोक लगाने में, और जो युवा लगातार नशे का सेवन कर रहे हैं वो अपने भविष्य को लगातार गर्त में लेकर जा रहे हैं। तो सवाल यही है कि आखिरकार क्यों स्थानीय प्रशासन विफल साबित हो रहा है और प्रशासन क्यों नशा तस्करी पर रोक नहीं लगा रहा है। तो लगातार हम आपको बता रहे हैं कि नशा तस्करी पर रोक कब लगेगी और हमारे सवाल यही हैं और आप हमें फोन कर सकते हैं और लगातार हमारा जो नंबर है टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। हमें फोन कर सकते हैं, हमारा नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं, अपनी समस्या से हमें अवगत करा सकते हैं। आज का मुद्दा हमारा यही है कि हरियाणा का युवा आज नशे की गिरफ्त में क्यों बढ़ता जा रहा है, नशे पर प्रशासन आखिरकार कब रोक लगाएगा। आप हमें फोन कर सकते हैं। सवाल ये भी है कि नशे की गिरफ्त में हमारा भविष्य लगातार डूबता जा रहा है, तो इस भविष्य को उबारने का काम कौन करेगा और उड़ता हरियाणा पर लगाम कब लगेगी, नशे पर नकेल कब लगेगी। तो लगातार तस्वीरों के जरिए भी हम आपको दिखा रहे हैं कि आज का युवा किस तरीके से जो है नशे कर रहा है। सार्वजनिक स्थलों पर भी ऐसी खबरें सामने आई हैं कि वहां पर भी युवा बैठकर नशा कर रहे हैं, कोई इंजेक्शन, इंजेक्शन के जरिए तो कोई किसी तरीके से नशा करता मिला है। और हम भी लगातार यही सवाल पूछ रहे हैं कि नशे पर आखिरकार कब लगाम लग पाएगी और युवाओं का जो भविष्य है वो कब जो है उज्जवल हो पाएगा और नशे की गिरफ्त में युवा गर्त में, वाकई ये सच भी है। और नशे की गिरफ्त में जो युवा कैद हो चुके हैं वो युवा किस तरीके से बाहर निकल सकते हैं, नशे पर लगाम लगाने पर आखिरकार प्रशासन क्यों फेल साबित हो रहा है। बात अगर विधानसभा के बजट सत्र की करें तो अभय चौटाला ने भी नशे का जो मुद्दा है वो भी उठाया है। तो हमारे कार्यक्रम में कॉलर राम हमारे साथ जुड़ गए हैं। राम, राम स्वागत है आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या राय आप देना चाहेंगे?
मैं आपको एक बार दोबारा से बताना चाहता हूँ कारण क्या है।
जी। हम्म।
अगर हमारी सरकार चाहे तो नशा रुक सकता है।
हम्म।
कारण क्या है कि हमारी सरकार को चाहिए रेवेन्यू टैक्स,
हम्म।
और वो रोकते हैं। और जो ये ना तो अब ये दारू के ठेके चला दिए सौ मीटर में, पहले तो इन्होंने वो क्या नाम हाईवे पर भी बंद किया, बल्कि वहां पे और ज्यादा खुल गए, सामने सामने खुल गए, सौ सौ गज पे इन्होंने।
फिर उसके बावजूद घर घर में अब हरियाणा के अंदर चालू हो गया, अब आप बोतलें भी घर में रख सकते हो।
हम्म।
ये कहाँ जा रहे हैं? जो ये काम कृष्ण कृष्ण करते थे, गोवा के अंदर जाके देख लो जो घर घर रख रखा है, यही कारण ये है। इनको पैसा चाहिए, फिर उनको पकड़ो, उनसे पैसे लेके छोड़ दो, कोर्ट में जाओ, कोर्ट वाला रात को सुबह बंद करेगा, दूसरे दिन उसको छोड़ देगा, जाओ दोबारा मुंह काला करो, दोबारा करो। हमारा कानून, हमारी लचीली, हमारी कुर्सी, हमारा पैसा, ये सारा चीज खेल बन रहा है और इस सरकार को सोचना होगा। इसी कारण कांग्रेस को नदा मतलब है कि लोगों ने वो कर, हरा कर बीजेपी को जिताया, बीजेपी उससे भी कई जो है लाख गुना आगे पहुंच गई है। इस जनता को सोचना होगा। धन्यवाद।
जी राम, बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में जुड़ने के लिए और अपनी राय हम सभी के समक्ष रखने के लिए। लगातार हमारा नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। अब जितने भी दर्शक हमारे कार्यक्रम को देख रहे हैं वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं, अपनी समस्या से हमें अवगत करा सकते हैं। सवाल यही पूछ रहे हैं कि आखिरकार क्यों नशा तस्करी पर लगाम लगाने में स्थानीय प्रशासन विफल साबित हो रहा है और आखिरकार क्यों जिन युवाओं को पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए वो युवा नशे की गिरफ्त में लगातार कैद होते जा रहे हैं, नशे की गिरफ्त में लगातार वो बढ़ते जा रहे हैं। अगर ये तादाद की बात करें तो गुरुग्राम में भी अब युवाओं की जो तादाद है, युवाओं की जो संख्या है वो भी ज्यादा बढ़ रही है और न सिर्फ लड़के बल्कि लड़कियां भी जो है नशे की गिरफ्त में कैद पाई गई हैं।